नमस्कार, आप सबका आपके अपने YouTube channel education mantra N C E R T में हार्दिक स्वागत है। आज हम क्लास नाइन्थ की मैथ के कुछ क्वेश्चन करने वाले हैं जो एक्सरसाइज टू पॉइंट फोर है। पिछली वीडियो में इससे पहले वाले क्वेश्चन कर दिए गए थे। आज क्वेश्चन नंबर फोर और फाइव को हम करेंगे। तो अभी ये क्वेश्चन में फैक्टर है, आगे वाले क्वेश्चन में remainder theorem से आपको क्वेश्चन सॉल्व करने होंगे। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन है ये twelve x square minus seven x plus one को फैक्टराइज करना है। तो अगली थिंग है ये हम देखते हैं। देखिए ये a x square plus b x plus c के फॉर्म का है। तो ऐसे क्वेश्चन का फैक्टर करते समय हम क्या करते हैं, एक्स स्क्वायर के कोफिशिएंट का ले जाके ये सी वाले टर्म में हम मल्टीप्लाइड कर देते हैं, ए सी हो गया। अब ए सी का ऐसा दो फैक्टर करेंगे जिनको ऐड करने पर या सब्ट्रैक्ट करने पर ये बी के इक्वल आना चाहिए। इसी कॉन्सेप्ट पर हम करेंगे। तो देखिए एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट क्या है, ये ट्वेल्व है। तो ट्वेल्व का वन के साथ आप मल्टीप्लाइड करेंगे तो twelve into one is equal to हो गया आपका ट्वेल्व। अब क्या करना है आपको, इस ट्वेल्व का ऐसा दो फैक्टर लेना है जिसको आपस में जोड़ने या घटाने पर माइनस सेवन आ जाए और मल्टीप्लाइड करने पर ट्वेल्व आ जाए। तो आपके पास ट्वेल्व का फैक्टर क्या बन जाएगा, फोर इंटू थ्री। फोर को आप थ्री के साथ मल्टीप्लाइड करेंगे तो फोर थ्री जा ट्वेल्व हो गया, प्लस ट्वेल्व। देखिए यहाँ लेकिन कह रहा है कि माइनस होना चाहिए, तो अब क्या करेंगे कि माइनस फोर और माइनस थ्री जब ले लेंगे तो माइनस फोर को माइनस थ्री के साथ मल्टीप्लाइड करेंगे तो प्लस ट्वेल्व हो जाएगा। अब माइनस फोर में माइनस थ्री को ऐड करेंगे तो आपका माइनस सेवन एक्स हो जाएगा। तो करते हैं हम ट्वेल्व एक्स स्क्वेयर, अब माइनस सेवन एक्स के प्लेस पे क्या रखना है आपको, minus four x minus three x plus one. दो टर्म्स को एक साथ हम ले लेते हैं। ये देखिए एक चीज़ आपको ध्यान देनी है कि twelve x square minus four x, जब आप ब्रैकेट से पहले माइनस है और ब्रैकेट बनाते हैं तो ब्रैकेट के अंदर की थिंग को वो चेंज कर देता है, जो पॉजिटिव होता है उसको निगेटिव कर देता है या जो निगेटिव होता है उसको पॉजिटिव कर देता है। तो इस तरीके से ये आप ब्रैकेट बनाए थे, यहाँ माइनस था तो आप लिखेंगे थ्री एक्स माइनस वन। अगली थिंग देखिए, इसमें आप ये देखिए कि कॉमन क्या है, तो फोर एक्स स्क्वायर यहाँ है, फोर एक्स ये है, तो फोर एक्स यहाँ कॉमन है, तो फोर एक्स आप कॉमन ले लिए। कॉमन लेने का मतलब इसमें डिवाइड करेंगे फोर एक्स से और इसको भी डिवाइड करेंगे, तो फोर एक्स से डिवाइड करेंगे ट्वेल्व एक्स स्क्वायर को, तो ये कितना आ गया, ये थ्री एक्स आ गया, और फोर एक्स को फोर एक्स से डिवाइड करेंगे तो ये वन आ गया। यहाँ देखिए ये थ्री एक्स माइनस वन है, कुछ कॉमन नहीं है तो आप वन कॉमन ले लेंगे। आप कितना कॉमन लेंगे, वन कॉमन ले लेंगे, तो थ्री एक्स माइनस वन। देखिए ये दोनों ब्रैकेट क्या है, सेम है, तो अब हम इनको कॉमन ले लेते हैं। तो three x minus one common आप ले लिए, तो यहाँ से बच गया आपका फोर एक्स माइनस वन। इस तरीके से ये आपका आंसर हुआ। ठीक है, तो अगला हम क्वेश्चन कर लेते हैं ये सेकंड को। यहाँ क्या है, two x square plus seven x plus three. सबसे पहले आपको ये देखना है कि एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट क्या है, तो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट टू है, तो उस टू को ले जाके आप थ्री के साथ मल्टीप्लाइड कर देंगे। थ्री के साथ टू को मल्टीप्लाइड किए तो आपका आ गया सिक्स। अब सिक्स के ऐसे फैक्टर करने हैं जिनको ऐड आप करें तो सेवन के इक्वल हो जाए या सब्ट्रैक्ट करें और मल्टीप्लाइड करें तो आपका कितना आना चाहिए, सिक्स आना चाहिए। देखिए फैक्टर क्या बन सकता है इसी का, सिक्स का फैक्टर हो गया, एक तो हो गया आपका थ्री इंटू टू, थ्री और टू को ऐड किए तो फाइव हो रहा है, सब्ट्रैक्ट किए तो वन हो रहा है, तो ये फैक्टर नहीं हुआ। सिक्स का अगला फैक्टर क्या बन गया, सिक्स इंटू वन, सिक्स को वन के साथ मल्टीप्लाई किए तो सिक्स आ गया, और सिक्स के साथ वन को ऐड किए तो सेवन आ गया, तो ये आपका फैक्टर हो गया। अब सिक्स और वन को ले लेंगे। देखिए यहाँ two x square seven x की जगह पर आप लिखेंगे six x plus x plus three, bracket कर लेंगे। इस क्वेश्चन में माइनस नहीं है तो कोई चेंज नहीं होना है। अब देखिए यहाँ कॉमन क्या है आपका, टू एक्स स्क्वायर यहाँ है और सिक्स एक्स यहाँ है, तो यानी सिक्स में टू शामिल है, तो आप टू एक्स कॉमन ले लेंगे। टू एक्स कॉमन ले लिए, यहाँ से कितना बच गया एक्स और प्लस ये थ्री हो गया, क्योंकि सिक्स एक्स को थ्रू टू एक्स से डिवाइड करेंगे तो थ्री हो जाएगा। यहाँ कुछ कॉमन नहीं है तो आप वन कॉमन ले लेंगे, एक्स प्लस थ्री। अब देखिए दोनों ब्रैकेट सेम है, अब इनको कॉमन यहाँ से उठा के आप सामने रखिए, यहाँ रख लीजिए एक्स प्लस थ्री, क्या बच रहा है यहाँ, यहाँ टू एक्स बच रहा है, तो टू एक्स प्लस वन इसका ये फैक्टर हो गया। ठीक है, तो अब ये क्वेश्चन नंबर थर्ड ले लेते हैं और इसको करते हैं। Six x square plus five x minus six, third question है six x square plus five x minus six. अभी मैंने बताया कि एक्स स्क्वायर के कोफिशिएंट को ले जाके आप लास्ट टर्म में मल्टीप्लाइड करेंगे तो ये आपका सिक्स जाके इसके साथ मल्टीप्लाइड होना है, तो माइनस सिक्स के साथ सिक्स को मल्टीप्लाइड करेंगे तो माइनस थर्टी सिक्स हो गया। अब क्या करना है आपको कि माइनस थर्टी सिक्स के ऐसे दो फैक्टर लेने हैं जिनका मल्टीप्लाइड करें हम तो माइनस थर्टी सिक्स आ जाए और एड करें या सब्ट्रैक्ट करें तो आपका कितना आना चाहिए, फाइव आना चाहिए। तो देखिए थर्टी सिक्स का आपका दो कॉमन क्या होना चाहिए। अगली थिंग ये भी आपको ध्यान देनी है कि बड़ा वाला जो फैक्टर होगा वो पॉजिटिव होना चाहिए, क्योंकि यहाँ आपका प्लस फाइव आ रहा है। तो एक तो हो गया एट्टीन टू या थर्टी सिक्स, एट्टीन में टू को एड कर रहे हैं तो ट्वेंटी हो जाएगा, सब्ट्रैक्ट करेंगे तो सिक्सटीन हो जाएगा, तो ये नहीं हुआ। अब इसके बाद देखते हैं थर्टी सिक्स का नाइन इंटू फोर, तो नाइन इंटू फोर तो नाइन फोर या थर्टी सिक्स, ये मल्टीप्लाइड करने पर थर्टी सिक्स आ गया और नाइन में से फोर को हम सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ये हमारा प्लस का फाइव आ जाएगा। तो अब नाइन का साइन आपका पॉजिटिव होगा और फोर का साइन नेगेटिव होगा। अब देखिए यहाँ six x square plus nine x, क्या करना है, फाइव एक्स की जगह पर plus nine x minus four x रखेंगे तो प्लस फाइव एक्स हो जाएगा, minus four x minus six. देखिए हम ब्रैकेट कर रहे हैं, six x square plus nine x को एक ब्रैकेट में रख रहे हैं और दूसरे ब्रैकेट में, ब्रैकेट बनाने से पहले देखिए यहाँ माइनस आ रहा है, तो माइनस आ रहा है तो ब्रैकेट के अंदर की थिंग को ये चेंज कर देगा। तो आप ऐसे करेंगे फोर एक्स प्लस सिक्स। यहाँ देखिए अब इसमें कॉमन क्या है, इसमें कॉमन थ्री है, थ्री टू जा सिक्स और थ्री थ्री जा नाइन, तो थ्री एक्स कॉमन ले लीजिए यहाँ से थ्री एक्स। अब थ्री एक्स से डिवाइड करेंगे तो ये हो गया आपका टू एक्स, अब प्लस एक्स को एक्स काट देगा ये थ्री। यहाँ कॉमन क्या है, यहाँ देखिए टू कॉमन है तो टू कॉमन ले लीजिए, तो टू टू या four, two x plus three. अब दोनों ब्रैकेट सेम हैं, अब ब्रैकेट को उठा के हम आगे लाएंगे, अब ये हमारा कॉमन हो जाएगा टू एक्स प्लस थ्री। जब ये आप कॉमन ले लिए, यहाँ से हटा लिए हैं, तो ये क्या बचेगा, यहाँ से बचेगा थ्री एक्स माइनस टू। तो इस तरीके से आपका ये आंसर हो गया टू एक्स प्लस थ्री और सेकेंड ब्रैकेट में थ्री एक्स माइनस टू। तो फोर्थ क्वेश्चन भी इसका हम कर लेते हैं, three x square minus x minus four, ये क्वेश्चन है आपका three x square minus x minus four. क्या करेंगे आप, एक्स स्क्वायर के कोफिशिएंट को ले जाके मल्टीप्लाई करेंगे फोर में, तो माइनस फोर को जब थ्री से आप मल्टीप्लाई करेंगे तो ये कितना हो गया, माइनस ट्वेल्व हो गया। अब माइनस ट्वेल्व का फैक्टर करना है जिसको ऐड करने पर या सब्ट्रैक्ट करने पर माइनस वन आए और मल्टीप्लाइड करने पर माइनस ट्वेल्व आ जाए। तो आपके पास माइनस ट्वेल्व का फैक्टर क्या है, एक तो माइनस ट्वेल्व इंटू वन है, मल्टीप्लाइड करने पर तो ये आएगा, लेकिन ऐड करेंगे तो माइनस इलेवन आ जाएगा, सब्ट्रैक्ट करेंगे तो माइनस थर्टीन आ गया, तो ये फैक्टर आपका काम नहीं किया। अब माइनस ट्वेल्व का हम अगला फैक्टर देखते हैं, फोर इंटू थ्री।
देखिए सब्ट्रैक्ट करने पर ये आना है माइनस वन, तो अब ये बड़े वाले नंबर्स का साइन निगेटिव करेंगे और छोटे वाले का पॉजिटिव करेंगे कि माइनस फोर में सब प्लस थ्री को ऐड करेंगे तो ये माइनस वन आ जाएगा, और मल्टीप्लाइड किए माइनस फोर को थ्री के साथ तो माइनस ट्वेल्व हो गया। तो ये three x square minus four x plus three x minus four, दो दो को एक ब्रैकेट में कर लीजिए। देखिए इसके पहले ये प्लस था तो कोई चेंज नहीं होगा। यहाँ कॉमन क्या है, यहाँ कॉमन कुछ नहीं है, केवल कॉमन आपका x है, तो नंबर में कोई कॉमन नहीं था तो x common ले लीजिए। तो x common ले लिए तो ये हो गया थ्री एक्स माइनस फोर। इसमें देखिए न कोई कॉमन नहीं है तो आप कुछ कॉमन नहीं होता है तो वन कॉमन ले लेंगे क्योंकि वन सब में शामिल होता है। तो ये हो गया आपका थ्री एक्स माइनस फोर। दोनों ब्रैकेट एक जैसे हैं तो अब ब्रैकेट को ही कॉमन लेके हम आगे लिया के रखेंगे। ये हो गया थ्री एक्स माइनस फोर, अब सेकेंड ब्रैकेट में हो गया एक्स प्लस वन। इस तरीके से ये इसका फैक्टर हो गया। अगला क्वेश्चन लेते हैं। देखिए ये क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है, factorise x cube minus two x square minus x plus three. एक चीज़ इसमें हमको ध्यान देनी है कि इसका पावर थ्री है, power three maximum power three है, इसका मतलब इसके जो भी फैक्टर आएंगे उन वो थ्री फैक्टर इसके आएंगे। तो इसको करते हैं हम कैसे, ये पावर थ्री है तो हम इसको remainder theorem के द्वारा करेंगे। तो उसमें क्या करना होता है कि ये x cube x cube minus two x square minus x plus two है, तो आपको ये लास्ट टर्म टू है, तो ये देखिए टू का फैक्टर आपके पास क्या हो सकता है, वन इंटू टू हो सकता है। तो पीछे हम क्या किए थे कि अगर वो कोई उसका फैक्टर होता था तो उसकी वैल्यू हम पुट करते थे एक्स के यहाँ, रिमाइंडर जीरो आता था तो हम कह लेते थे कि ये इसका फैक्टर है। तो हम क्या करेंगे कि x is equal to one रख के देखेंगे, अगर x is equal to one रखने पर इसका रिमाइंडर जीरो आया तब हम कह लेंगे कि x minus one इसका एक फैक्टर है। तो x is equal to one हम रख के देख लेते हैं। तो x के प्लेस पे वन रखेंगे, वन का क्यूब माइनस टू, वन का स्क्वायर माइनस यहाँ वन आप रखेंगे और प्लस टू। ध्यान दीजिए वन का स्क्वायर करेंगे तो आपका वन का क्यूब किए तो वन आ गया, और ये आ गया टू, यहाँ माइनस वन, ये प्लस टू, प्लस टू, इस माइनस टू को कैंसिल कर दिया, माइनस वन, वन को कैंसिल कर दिया, ये रिमाइंडर कितना आ गया, जीरो आ गया। तो x is equal to जब हम वन रखे थे तो इसका मतलब क्या है, इसका मीन ये है कि x minus one is factor of X cube minus two x square minus x plus two. एक फैक्टर हम निकाल लिए हैं। अभी मैं बात कर रहा था कि पावर इसका मैक्सिमम पावर थ्री है तो इसके थ्री फैक्टर्स आने चाहिए। तो अब क्या करते हैं, हम x minus one से इसको डिवाइड कर लेंगे और डिवाइड के करने के बाद क्यूसेंट जो आएगा उसका फिर से हम फैक्टर कर लेंगे। यही वे होता है। तो देखिए आपको करना क्या है, आपको x cube minus two x square minus x plus two को डिवाइड करना है। पहला फैक्टर आप निकालनी है, क्या था पहला factor, x minus one, x minus one आ गया। तो अब x minus one से डिवाइड करेंगे। देखिए डिवाइड कैसे करते हैं, इस x में आप कितने से मल्टीप्लाइड करेंगे कि आपका x cube हो जाए, तो कितना होगा वो प्लस का x square होगा। अब इससे मल्टीप्लाइड दोनों में करके नीचे लिखते हैं, तो एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाइड करेंगे तो ये x cube हो गया, और एक्स स्क्वायर का माइनस वन के साथ मल्टीप्लाइड किए तो ये माइनस एक्स स्क्वायर। अब इसको सब्ट्रैक्ट करते हैं तो साइन चेंज करना पड़ता है, ये कैंसिल हो गया। अब माइनस टू एक्स स्क्वायर में प्लस एक्स स्क्वायर को ऐड करेंगे तो आपका आ गया माइनस एक्स स्क्वायर, अब प्लस इसको नीचे उतार लेंगे, ये माइनस एक्स को उतार लेंगे। अब वही करना है। अब इस x को वॉच कीजिए कि इसमें कितने से हम मल्टीप्लाइड करें कि ये माइनस एक्स स्क्वायर हो जाए, तो क्या होगा, ये पॉजिटिव है या माइनस आना है, तो आप माइनस एक्स से मल्टीप्लाइड करेंगे, माइनस एक्स से मल्टीप्लाइड करेंगे तो ये हो गया आपका माइनस एक्स स्क्वायर। अब माइनस एक्स का माइनस वन के साथ मल्टीप्लाइड करेंगे तो आपका हो गया कितना, प्लस एक्स। सब्ट्रैक्ट करना होता है तो इसका साइन चेंज करेंगे, प्लस कर देंगे, इसका साइन प्लस था तो माइनस करेंगे, ये कैंसिल हो गया। माइनस एक्स में माइनस एक्स को ऐड करेंगे तो माइनस आपका टू एक्स आया और ऊपर से ये टू को ब्रिंग डाउन करेंगे तो ये प्लस टू हो गया। अब ध्यान दीजिए इस एक्स में कितने से हम मल्टीप्लाइड करें कि ये माइनस टू एक्स हो जाए, तो आप किससे मल्टीप्लाइड करेंगे, माइनस टू से मल्टीप्लाइड कर देंगे। तो माइनस टू से मल्टीप्लाइड कर दिए तो माइनस टू एक्स, अब माइनस टू का प्लस माइनस वन के साथ मल्टीप्लाइड किए तो ये आपका प्लस टू आ गया। सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ये प्लस हो गया, ये प्लस था तो माइनस हो गया, ये कैंसिल हो गया, तो आपका ये कितना आ गया, देखिए आपका एक फैक्टर पहले से x minus one था और दूसरा फैक्टर क्या बन के आ गया, x square minus x minus two. तो इसको जब आप फैक्टर करेंगे, देखिए इसका भी मैं कर देता हूँ, x square minus x minus two. अब इस माइनस टू का ऐसा फैक्टर करें कि जिसको जोड़ने या घटाने पर माइनस वन आना चाहिए, तो फैक्टर इसका क्या हो जाएगा, टू इंटू वन, तो x square minus two x plus x minus two.
कॉमन ले लीजिए, यहाँ यहाँ कॉमन कितना है आपका x है, तो x minus two यहाँ हो गया, और कुछ कॉमन नहीं है तो यहाँ वन कॉमन लेंगे, x minus two. तो पहले ब्रैकेट में हो गया x minus two और सेकेंड ब्रैकेट में हो गया x plus one. अब देखिए इसके प्लेस पे आप रख लेंगे, क्या हो गया x minus one पहले ब्रैकेट में, और इसके प्लेस पे आपका क्या आ गया x minus two और x plus one. इस तरीके से x cube minus two x square minus x plus two का ये फैक्टर हो गया। अगला क्वेश्चन हम कर लेते हैं सेकेंड वाला। आराम से चलते रहिए, सुनते रहिए, सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, समझ में आ जाएगा आपको। ये आपका क्वेश्चन है second, x cube minus three x square minus nine x minus five is equal to, मैंने बताया कि ये जो लास्ट टर्म है इसका आप फैक्टर करेंगे कि क्या होता है, उसको हम रख के देखेंगे तो क्या होगा, फाइव का आपके पास फैक्टर हो सकता है वन इंटू फाइव। तो हम क्या करेंगे, पहले x is equal to one रखेंगे, अगर रिमाइंडर जीरो इससे नहीं आया तो x is equal to minus one रखेंगे, ठीक है। तो कर लेते हैं, पहले x रखते हैं, तो x is equal to one रखेंगे, x is equal to हम वन पुट कर रहे हैं, तो ये वन का क्यूब हो गया, फिर यहाँ थ्री, वन का स्क्वायर, ये नाइन, वन माइनस फाइव। ध्यान दीजिए वन का क्यूब आप करेंगे तो ये वन हो गया, ये माइनस थ्री, ये माइनस नाइन, ये माइनस फाइव, तो ये वन हो गया। आइए कोई किसी से कैंसिल नहीं हो रहा है। आप क्या करेंगे, आप x is equal to minus minus one रखेंगे, तो माइनस वन रख के देख लेते हैं, तो माइनस वन का क्यूब थ्री, माइनस वन का स्क्वायर माइनस नाइन, ये माइनस वन और माइनस फाइव। तो माइनस वन का क्यूब किए तो आपका ये माइनस वन आ गया, ये माइनस थ्री आ गया, ये प्लस नाइन आ गया और ये माइनस फाइव आ गया। ध्यान दीजिए एक ही क्वेश्चन में कई निगेटिव नंबर आ जाएं और पॉजिटिव नंबर आ जाएं, तब हम क्या करते हैं, सारे निगेटिव को एक साथ जोड़ लेते हैं और सारे पॉजिटिव को एक साथ। तो minus five minus three minus eight हो गया, माइनस नाइन और ये आपका प्लस नाइन था, तो माइनस नाइन प्लस नाइन को कैंसिल करके जीरो कर दिया। इसका मतलब क्या हो गया, इसका मतलब हो गया कि ये आप इधर ट्रांसपोज कीजिए तो x plus one इसका क्या है, एक फैक्टर है। तो आप लिख लेंगे X plus one is factor of factor of x cube minus three x square minus nine x minus five. अभी मैंने बताया था कि इस पर पावर थ्री है तो इसके थ्री फैक्टर्स होने चाहिए। तो आपको मिल गया है कितना, एक फैक्टर मिल गया है, x minus x plus one is factor of x cube minus three x square, ये आपका है माइनस फाइव। हाँ देखिए ये आपका x plus one एक फैक्टर आपको मिल गया। तो अभी क्या करना है कि ये पावर थ्री है तो दो फैक्टर आपको और पता करने हैं। तो आप क्या करेंगे, x plus one से इसको हम डिवाइड करेंगे। अभी डिवाइड कर लेते हैं। तो x cube minus three x square minus nine x minus five को हम डिवाइड करेंगे x plus one से। X cube minus three x square minus nine x minus five. अब ये ध्यान दीजिए कि यहाँ x है और यहाँ x cube लाना है, तो आप किससे मल्टीप्लाइड करेंगे, आप x square से मल्टीप्लाइड करेंगे कि x cube हो जाए। तो अब इसका मल्टीप्लाइड इन दोनों के साथ करके नीचे लिखना होता है। तो x cube plus x square, इसको सेपरेट करेंगे तो साइन चेंज करेंगे, ये माइनस ये माइनस, ये कैंसिल हो गया। माइनस थ्री एक्स स्क्वायर में minus one x square add करेंगे तो आपका हो गया माइनस फोर एक्स स्क्वायर। अब इसको ब्रिंग डाउन कर लीजिए नाइन एक्स। अब क्या करना है कि इस x में वॉच कीजिए कि कितने से मल्टीप्लाइड हम करें कि माइनस फोर एक्स स्क्वायर हो जाए। तो x को एक्स स्क्वायर बनाने के लिए तो आप x से कर लेंगे, आप माइनस फोर लाना है तो आप माइनस फोर से मल्टीप्लाइड करेंगे। तो माइनस फोर एक्स से जब मल्टीप्लाइड करेंगे तो ये आ जाएगा। तो इसका मल्टीप्लाइड इन दोनों के साथ करने के बाद नीचे लिखते हैं। तो माइनस फोर एक्स का मल्टीप्लाइड करेंगे तो माइनस फोर एक्स स्क्वायर, आप माइनस फोर एक्स का प्लस वन के साथ करेंगे तो ये माइनस फोर एक्स हो गया। अब देखिए ये प्लस करेंगे आप, इसको प्लस करेंगे, ये कैंसिल हो गया। नाइन एक्स में से फोर एक्स को सेपरेट करेंगे तो आपका कितना आ गया, माइनस फाइव एक्स आ गया। अब ऊपर से उतार लीजिए माइनस फाइव को। अब माइनस फाइव एक्स लाने के लिए इसमें कितने से मल्टीप्लाई करेंगे, तो आप स्वाभाविक है कि बताएंगे कि माइनस फाइव से करेंगे। तो माइनस फाइव से आप कर लिए तो माइनस फाइव एक्स, और इसमें करेंगे तो ये माइनस फाइव हो गया। अब क्या करना है, इसको सेपरेट करना है तो ये प्लस हो जाएगा, ये प्लस हो गया, ये कैंसिल हो गया। तो इस तरीके से आपका फैक्टर ये आ गया x plus one और x square minus four x minus five, ये फैक्टर आ गया। अब इसको क्या करना है, इसको फैक्टर आप फिर कर लेंगे। तो ये x plus one आने दिए यहाँ, यहाँ देखिए फाइव का फैक्टर करेंगे तो वन और फाइव होगा, जिसको ऐड करने और सब्ट्रैक्ट करने के बाद हमारा माइनस फोर आना चाहिए। तो आपका फैक्टर क्या बन जाएगा, minus five plus one, x square minus five x plus x minus five, दो को एक ब्रैकेट में कर लीजिए, एक्स प्लस वन और एक्स स्क्वेयर, यहाँ देखिए कॉमन क्या है, यहाँ एक्स कॉमन है तो एक्स माइनस फाइव, यहाँ कुछ कॉमन नहीं है तो आप वन कॉमन ले लीजिए तो एक्स माइनस फाइव। इस तरीके से ये एक्स प्लस वन और यहाँ आप कॉमन लेंगे एक्स माइनस फाइव और दूसरे ब्रैकेट में आ जाएगा एक्स प्लस वन। तो ये आपका इसका आंसर हुआ। हाँ देखिए ये फाइव का थर्ड क्वेश्चन है, x cube plus thirteen x square plus thirty two x plus twenty का करना है। तो आप देख लीजिए ये ट्वेंटी का फैक्टर क्या हो सकता है, वन हो सकता है, टू हो सकता है, फाइव हो सकता है। तो हम x is equal to one रख के, माइनस वन रख के, टू रख के, माइनस टू रख के चेक करेंगे कि इसका पहला फैक्टर कौन सा है। तो देखिए x is equal to हम वन नहीं रखेंगे। क्यों नहीं रखेंगे? क्योंकि x is equal to अगर वन हम रखते हैं तो ये सारे पॉजिटिव है, सम होके एक नंबर आ जाएगा। हमें क्या चाहिए, हमें इसका ये रिमाइंडर जीरो आना चाहिए। तो x is equal to हम क्या रखते हैं, माइनस वन रखते हैं। अगर ये इसको जीरो कर देता है तो x plus one हमारा क्या बन जाएगा, एक फैक्टर बन जाएगा। तो रखते हैं x के प्लेस पे हम माइनस वन का क्यूब करेंगे प्लस थर्टीन माइनस वन का square plus thirty two minus one plus twenty, ये इरेज कर देते हैं यहाँ। अब इसको आपको सॉल्व करना है तो माइनस वन का क्यूब आप करेंगे तो ये हो गया आपका माइनस वन, माइनस वन का स्क्वायर किए तो प्लस वन हो गया, प्लस वन को थर्टीन के साथ मल्टीप्लाई किए तो ये प्लस थर्टीन हो गया, माइनस थर्टी टू और प्लस ट्वेंटी। एक ही क्वेश्चन में निगेटिव और पॉजिटिव नंबर आते हैं तो सारे निगेटिव नंबर को एक साथ ऐड कर लेते हैं और सारे पॉजिटिव को एक साथ ऐड कर लेते हैं। तो ये देखिए ट्वेंटी और थर्टीन पॉजिटिव हैं तो इनको एक साथ आप ऐड किए तो थर्टी थ्री आ गया। अब माइनस थर्टी टू में माइनस वन को ऐड किए तो ये माइनस थर्टी थ्री आ गया, ये कैंसिल हो गया, तो ये कितना आ गया, जीरो आ गया। इसका मतलब हो गया कि x is equal to जब मैंने माइनस वन रखा था तो जीरो आ गया, तो x plus one इसका क्या है, एक फैक्टर है। तो x plus one जब इसका फैक्टर है तो इससे हम इसको डिवाइड कर देंगे, x plus one से डिवाइड करेंगे हम x cube plus thirteen x square plus thirty two x plus twenty को।
कर लेते हैं डिवाइड। अब ये ध्यान दीजिए कि इस x में कितने से हम मल्टीप्लाइड करें कि x cube हमारा हो जाए, इसी को वॉच करना है, बाकी मल्टीप्लाइड करके जो आ रहा है लिखते जाएंगे। तो एक्स स्क्वायर से हम मल्टीप्लाइड कर देंगे, एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाइड करेंगे तो ये एक्स क्यूब हो गया, प्लस एक्स स्क्वायर का वन के साथ मल्टीप्लाइड किए तो ये एक्स स्क्वायर हो गया। अब सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ये माइनस, ये माइनस, ये कैंसिल हो गया। थर्टीन में से वन को सब्ट्रैक्ट किए तो आपका आ गया ट्वेल्व एक्स स्क्वायर, अब प्लस थर्टी टू को उतार लीजिए, यहाँ ये उतर गया। अब देखिए इस एक्स में कितने से हम मल्टीप्लाइड कर दें कि ट्वेल्व एक्स स्क्वायर हो जाए, तो स्वाभाविक है कि आप बताएंगे कि ट्वेल्व एक्स से मल्टीप्लाइड कर देंगे। ट्वेल्व एक्स से मल्टीप्लाइड करेंगे तो ये ट्वेल्व एक्स स्क्वायर आप प्लस ट्वेल्व एक्स घटा लेंगे इसको, माइनस माइनस, ये कैंसिल हो गया। थर्टी टू में से ट्वेल्व को सब्ट्रैक्ट किए तो ये ट्वेंटी एक्स आ गया, और ये ट्वेंटी प्लस ट्वेंटी को आप ब्रिंग डाउन कीजिए। अब फिर देखिए इस एक्स में कितने से मल्टीप्लाइड करें हम कि ट्वेंटी आ जाए, तो आप कितने से मल्टीप्लाइड करेंगे, ट्वेंटी से मल्टीप्लाइड करेंगे तो ये आ गया ट्वेंटी एक्स, अब वन के साथ मल्टीप्लाइड किए तो प्लस ट्वेंटी। इसको क्या करना है, सब्ट्रैक्ट कर देना है। ये कैंसिल हो गया, ये भी कैंसिल हो गया, तो फैक्टर आपका क्या बन के आ गया, फैक्टर आपका बन के आ गया एक्स प्लस वन पहला फैक्टर है, एक्स प्लस वन पहला फैक्टर है, और दूसरा फैक्टर हो गया x square plus twelve x plus twenty. तो इसको भी हम फैक्टर कर सकते हैं। अब देखिए ट्वेंटी का ऐसा हमको फैक्टर लेना है कि जिसको एट करें तो ट्वेल्व आ जाए और मल्टीप्लाइड करें तो ट्वेंटी आ जाए। तो यहाँ इसको लिखते रहेंगे आप एक्स प्लस वन, ध्यान दीजिए तो ट्वेंटी का हो जाएगा टेन इंटू टू, टेन में टू को ऐड करेंगे तो ट्वेल्व हो जाएगा और टेन में टू से मल्टीप्लाइड करेंगे तो ट्वेंटी हो जाएगा। तो x square plus two x plus ten x plus twenty. अब इनको ब्रैकेट में कर लीजिए, ये आप लिखते रहेंगे x plus one, यहाँ से आपका कॉमन क्या है, ये x common है, तो x plus two यहाँ हो गया, और यहाँ से कॉमन कितना है आपका टेन कॉमन है, तो ये x plus two हो गया यहाँ। अब देखिए x plus one इसको राइट कीजिए, देखिए x plus two x plus two दोनों में कॉमन हो गया, तो इसको कर लीजिए x plus two और यहाँ क्या हो गया x plus ten दूसरे ब्रैकेट में आ गया। तो इस तरीके से आपका ये आंसर आ गया, कितना हो गया x plus one, x plus two and x plus three. अगले क्वेश्चन को हम कर लेते हैं, two y cube my plus y square minus two y minus one. देखिए इसको remainder theorem से भी कर सकते हैं आप, तो इसमें थोड़ा टाइम ज़्यादा लगेगा, तो हम आपको बता रहे हैं कैसे कर लेंगे। टू वाई क्यूब के साथ हम माइनस टू वाई को राइट कर लेते हैं, टू वाई को आप plus y square minus one, अब ब्रैकेट हम कर लेते हैं।
देखिए इसमें कॉमन कितना है आपका, टू वाई कॉमन है, तो टू वाई कॉमन हो गया तो आपका हो गया यहाँ वाई स्क्वायर माइनस वन, और यहाँ कुछ कॉमन नहीं था तो आप वन कॉमन ले लेंगे, वाई स्क्वायर माइनस वन। ध्यान दीजिए अभी ये y square minus one, y square minus one दोनों में कॉमन है तो इसको आप ले लीजिए, कॉमन ले लीजिए वाई स्क्वायर माइनस वन, और यहाँ से क्या बच गया आपका टू वाई माइनस वन। देखिए a square minus b square के फार्मूले को यूज करके आप इसको कर सकते हैं। ये y जो है a के इक्वल है और वन जो है b के इक्वल है, तो a plus B और दूसरे में a minus B होता है, तो आप कर लेंगे y plus one एक ब्रैकेट में कर लेंगे और दूसरे ब्रैकेट में y minus one. देखिए ये प्लस था तो प्लस यहाँ राइट कर लेंगे, तो इस तरीके से आपका y plus one और y minus one और टू वाई प्लस वन हो गया। तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो आप लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।